JAI HIND DOSTO, Kaise hain aap log? Toh aaj hum baat karne wale hain 2016 में आई एक slasher horror film Axe Giant के बारे में। दोस्तों ये फिल्म पॉल बनियन की कहानी पे आधारित है जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए। तो बिना कोई वक्त गवाए आइए शुरू करते हैं आज का एक्सप्लेनेशन। फिल्म की स्टार्टिंग में हमें सन 1894 में मिनेसोटा गांव दिखाया जाता है, जहां कई सारे लकड़हारे रहा करते थे। वहां का एक फोरमैन था बिल, जिसके नीचे सभी काम करते थे। बिल एक अच्छा इंसान था और उसे गांव वालों की काफी चिंता थी। गांव के खनसामा ने सभी लोगों के लिए खाना तैयार किया था, तो वो एक लड़के को सबको बुलाने के लिए कहता है। बिल उन्हें कहता है कि वो जंगल की ओर किसी काम से जा रहा है तो वो बाद में खाना खाएगा। ये कह के बिल वहां से चला जाता है। कुछ देर बाद जब बिल वापस आता है तो वो देखता है कि उसके गांव के लोगों को किसी ने बेरहमी से मार डाला है। तभी एक अजीब सा दिखने वाला बंदा एक्स लेके बिल के सामने आ जाता है, जिसे देख के बिल वहां से भागने लगता है। वो बंदा बिल को पकड़ लेता है और लकड़ी काटने वाले ब्लेड पे उसका सर दे मारता है, जिससे उसका सर कट जाता है और उसकी मौत हो जाती है। फिर हमें 100 साल बाद की कहानी दिखाई जाती है, जहां मिनेसोटा टाउन में एक डिपार्टमेंट ऑफ करेक्शन होता है। इस डिपार्टमेंट का काम होता है क्रिमिनल बच्चों को सुधारना। उन बच्चों को सुधारने की जिम्मेदारी वो डिपार्टमेंट सार्जेंट हुक्स को देता है और उनकी काउंसलिंग के लिए मिस सैम को रखा जाता है। तभी वो बच्चे बाहर आते हैं जिनके नाम होते हैं मार्टी, जिसने साइबर क्राइम किया था, ट्रिश, जिसने एक पुलिस ऑफिसर के साथ मारपीट की थी, जैक जो कि एक ड्रग डीलर था, रोज जिसने कोर्ट में बदतमीजी की थी, और सीबी जो कि ड्रिंक एंड ड्राइव के केस में फंसी थी। सीबी एक शरीफ की बेटी थी जो उसे छोड़ने आया था, लेकिन सार्जेंट हुक इस बात की परवाह किए बिना सीबी को डांटता है। सार्जेंट हुक सभी को रूल्स बताता है कि उन्हें एक जंगल में ले जाया जा रहा है जहां उन्हें कैंपिंग करके रहना होगा। वो सभी वहां उसके ऑर्डर्स फॉलो करेंगे और उन सबकी वहां काउंसलिंग भी होगी। जो इस टेस्ट में फेल होगा उसे सजा मिलेगी और जो पास होगा उसे कोर्ट छोड़ देगा। उसके बाद सार्जेंट उन सभी को अपनी वैन में बैठा के जंगल की ओर ले जाता है। जब वो लोग गेट पे पहुंचते हैं तो एक आदमी उन्हें घूरता है। वो आदमी काफी अजीब सा बर्ताव करता है, मानो कि वो पागल हो। ये सभी लोकेशन पे पहुंचते हैं जहां एक कैबिन होता है। सार्जेंट हुक सबको एक लाइन में खड़ा कर देता है और उन्हें बताता है कि उन्हें कैबिन के अंदर नहीं बल्कि बाहर टेंट में रहना होगा। वो सभी को उनके टेंट्स देता है और वहां से जाने के लिए कहता है। उसके बाद हुक मिस सैम को भी एक टेंट दे के कहता है कि वो अकेला ही कैबिन में सोएगा तो वो भी एक टेंट लगा ले। इधर उसी जंगल में एक हिरन घास चर रहा होता है कि तभी वहां एक भालू आ जाता है जो उसे देख लेता है। वो भालू उस पे हमला करने ही वाला होता है कि तभी एक विशाल आदमी उस भालू को पकड़ लेता है और उसकी गर्दन तोड़ के उसे मार डालता है। उसके बाद वो उसके शरीर को काट के खाता है। रात को ये सभी लोग कैंप फायर के पास बैठते हैं जहां इनकी काउंसलिंग हो रही थी। ये सभी अपने क्राइम्स के बारे में बातें करते हैं कि वो कैसे यहाँ पहुंचे।
रोज उन्हें बताती है कि उसकी एक बेटी भी है जिसे वो बहुत प्यार करती है। ट्रिश बताती है कि जब वो बाहर गई थी तो वहाँ एक झगड़ा चल रहा था, तभी वहाँ एक पुलिस वाला आया जो उसे बुरी नजर से देख रहा था। ये देख के उसने उस पुलिस वाले पे हाथ उठाया तो वो पकड़ी गई। ये सुन के जैक उसे देख के कहता है कि वो सच में देखने लायक है, तो ट्रिश उसे देख के ब्लश करती है। सीबी उन्हें बताती है कि जब वो पार्टी करके लौट रही थी तो वो ड्रंक थी और तभी उसका एक्सीडेंट हो गया जिससे वो पकड़ी गई। जब वो सब ये बातें कर रहे होते हैं तो वहाँ वो पागल आदमी आके उन्हें डराता है। तभी सार्जेंट वहाँ आके उन लोगों को बताता है कि ये मीक्स है जो इस जंगल में अकेला रहता है। वो मीक्स को वहाँ से भगा देता है और सभी को सोने के लिए कहता है। आधी रात को ट्रिश जैक के टेंट में आके उसे किस करने लगती है और वो दोनों इंटीमेट होने ही वाले होते हैं कि मिस सैम वहाँ आके उन्हें अलग कर देती है। अगली सुबह सार्जेंट हुक इन सबको ट्रैकिंग के लिए ले जाने वाला होता है, जहां वो अपनी गन भी ले जा रहा था। तभी सैम उससे उसकी गन वापस रखने के लिए कहती है तो वो अपनी गन को ड्रॉर में रख देता है। उसके बाद वो सभी को ट्रैकिंग के लिए ले जाता है और वो काफी किलोमीटर चलते हैं। इधर मीक्स अपने घर के बाहर पड़े चेस में अपनी चाल चलता है और आसमान की तरफ देख के कहता है कि अब उसकी बारी है। इधर ये सभी ट्रैकिंग करते हुए थक जाते हैं तो जैक और मार्टी चुपके से वहां से भाग के जंगल को एक्सप्लोर करते हैं। आगे उन्हें एक अजीब सी जगह दिखती है जहां उन्हें एक बैल का स्केलेटन मिलता है। जैक उस बैल के सींग को निकाल के अपने पास रख लेता है और वो दोनों वापस चले जाते हैं। जैक सभी को वो सींग दिखाता है तो रोजा उसे कहती है कि किसी जानवर के शव के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। तभी सार्जेंट वहां आके जैक को डांटता है और उन सभी को वापस चलने के लिए कहता है। इधर गांव में सीबी का पिता एक बार में जाता है जहां उसकी अच्छी जान पहचान थी। वहां का ओनर रेडियो का शौकीन था लेकिन उसके सिग्नल नहीं पकड़ते। तभी वहां बार के ओनर की बेटी मेल आती है जिससे शरीफ उस प्रोग्राम के बारे में पूछता है जहां उसकी बेटी गई थी। वो उसे बताती है कि उसकी भांजी भी उस प्रोग्राम में गई थी जो कि काफी अच्छा था, लेकिन वहां एक बच्चे की जान चली गई थी क्योंकि सार्जेंट हुक ने उस बच्चे को बहुत एक्सरसाइज कराई थी जिससे उसकी मौत हो गई। ये सुन के शरीफ को अपनी बेटी की चिंता होने लगती है तो वो जंगल की ओर जाने का प्लान करता है। इधर जंगल में वो जाइंट अपनी जगह पे जाता है जहां वो देखता है कि उसके बैल के स्केलेटन का सींग गायब है तो वो जोर से चिल्लाता है। उसके चिल्लाने की आवाज जब सभी सुनते हैं तो उन्हें लगता है कि जंगल में कोई शेर है जो दहाड़ रहा है। मीक्स उसकी आवाज सुन के डर जाता है क्योंकि उसे पता होता है कि वो जाइंट गुस्से में है। वो जाइंट सींग की तलाश करने के लिए निकल जाता है तो उसे वो कैंपर्स के पास दिखता है। जब ट्रिश अपने फोन में बिजी होती है तो वो जाइंट उसके पीछे आके खड़ा हो जाता है। तभी वो अपना एक्स उठा के ट्रिश पे हमला कर देता है जिससे उसके शरीर के दो टुकड़े हो जाते हैं। ये देख के सभी डर जाते हैं और वहां से भागने लगते हैं और वो जाइंट उनका पीछा करता है। भागते हुए वो जाइंट अपना एक्स एक पेड़ पे मारता है जिसकी टहनी टूट के रोजा पे गिर जाती है और वो जख्मी हो जाती है।
तभी वो जाइंट सार्जेंट हुक पे हमला कर देता है, जिससे उसका शरीर कट जाता है। ये देख के वो सभी वहां से भागने लगते हैं और वो जाइंट सार्जेंट को अपने पैर से कुचल देता है। ये सभी लोग वापस कैबिन में जाके छुप जाते हैं और उस जंगल से बाहर निकलने का प्लान करते हैं। सीबी उन्हें बताती है कि अगर वो अपनी वैन तक पहुंच जाएं तो वो जंगल से बाहर निकल सकते हैं। सैम उनसे कहती है कि उस वैन की चाबी तो सार्जेंट के पास थी, तो अब वो कैसे निकलेंगे। तभी मार्टी कहता है कि उसे बिना चाबी के गाड़ी स्टार्ट करना आता है, तो सैम, सीबी और मार्टी बाहर जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। सैम को याद आता है कि सार्जेंट ने ड्रॉर में अपनी गन रखी थी, तो वो उसे ले लेती है और वो तीनों बाहर निकलते हैं वैन को स्टार्ट करने के लिए। मार्टी उस गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन वो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। तभी सैम को झाड़ियों में से कुछ आवाज आती है तो वो सबको वापस कैबिन में ले जाती है। तभी वहां वो जाइंट आके उनकी वैन को अपने साथ ले जाता है ताकि वो लोग वहां से भाग ना पाएं। उसके बाद वो जाइंट अपनी गुफा में जाके अपने एक्स पे लगा खून साफ करता है और इंतजार करता है उनके बाहर निकलने का। इधर उनके कैबिन के बाहर मीक्स भागता हुआ आता है तो वो उसे कैबिन के अंदर ले लेते हैं। मीक्स उन्हें बताता है कि उन्होंने जरूर उस जाइंट के साथ कुछ गलत किया होगा, तभी वो गुस्से में है। तभी सीबी उसे वो सींग दिखाती है जो जैक ने चुराई थी, तो मीक्स उस सींग को देख के कहता है कि उन्होंने ये बहुत बड़ी गलती कर दी। वो सभी उससे पूछते हैं कि आखिर ये जाइंट है कौन, तो वो उन्हें उसकी कहानी बताता है। वो उन्हें बताता है कि सौ साल पहले मिनेसोटा गांव में एक फोरमैन हुआ करता था जिसका नाम था बिल। बिल को एक बेटा हुआ था पॉल बनियन, जिसको एक अजीब बीमारी थी। बचपन में ही उस बच्चे का शरीर बहुत बड़ा था और वो काफी ताकतवर भी था। डॉक्टर्स ने कहा कि ये बच्चा बढ़ता ही चला जाएगा, लेकिन इसका दिमाग एक बच्चे की तरह ही रहेगा। जब पॉल पांच साल का हुआ तो वो छह फीट लंबा था और उसका जिगरी दोस्त एक बैल था जिसका नाम उसने बेब रखा था। उस साल लकड़हारों ने इतने पेड़ काट दिए थे कि जंगल समाप्त हो गया था और सभी जानवर वहां से भाग गए थे, जिसकी वजह से गांव में भुखमरी फैल गई क्योंकि उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं था। एक दिन उनके जाल में पॉल का जिगरी दोस्त उसका बैल फंस गया। फोरमैन बिल ने जब उसे देखा तो उसने उसे गोली मार दी ताकि गांव वाले उसके मांस से अपनी भूख मिटा सकें, जबकि उसे पता था कि वो उसके बेटे पॉल का दोस्त था। सभी गांव वालों ने उस दिन बैल का मांस खाया अपनी भूख मिटाने के लिए, और जब पॉल को ये पता चला तो वो गुस्सा हो गया। उसने एक एक्स उठाई और सारे गांव वालों को मार डाला और सबसे गंदी मौत उसने अपने पिता को दी। उसके बाद वो जंगल से भाग गया, लेकिन बाकी गांव वालों ने उसे पकड़ लिया। वो एक लड़की से प्यार करता था, लेकिन वो लड़की उससे नफरत करने लगी। उसके बाद पॉल को एक गुफा में बंद कर दिया गया और उस गुफा को बम से उड़ा दिया, लेकिन पॉल जिंदा बच गया और वहां से भाग के वो पहाड़ की चोटी पे जाके रहने लगा। कई सालों तक वो वहीं रहा और बढ़ता गया। मीक्स उन्हें यह भी बताता है कि उन्होंने उसके जिगरी दोस्त बैल की कब्र से वो सींग चुराई है, जिसकी वजह से वो गुस्से में है और वो उन्हें नहीं छोड़ेगा। ये सुन के जैक उस बैल की सींग को लेके बाहर जाता है और उसे फेंक देता है। वो पॉल से चिल्ला के कहता है कि ये लो अपनी सींग और उन्हें माफ करो। तभी पॉल उसे वो सींग फेंक के मारता है जो उसके शरीर के आर पार हो जाती है। उसके बाद पॉल उसे घसीट के अपने साथ ले जाता है और उसे मार डालता है। ये देख के सभी डर जाते हैं और वापस कैबिन में जाके छुप जाते हैं।
इधर शरीफ को अपनी बेटी की चिंता हो रही होती है तो वो अगली सुबह वहां जाने के लिए निकल जाता है। इधर मीक्स सीबी को बताता है कि पॉल ने उसे अभी तक इसीलिए नहीं मारा है क्योंकि उसकी शक्ल उसकी प्रेमिका से मिलती है। वो उसे उसकी फोटो दिखाता है और कहता है कि पॉल उसे फिर से पाना चाहता है। इधर शरीफ जब जंगल में पहुंचता है तो वहां सार्जेंट की लाश देखता है, जिससे उसे पता चलता है कि वहां जरूर कोई गड़बड़ है। वो टावर पे चढ़ के रेडियो से अपनी टीम को बुलाने की कोशिश करता है, लेकिन उसका मैसेज कोई नहीं सुनता। उसकी फ्रीक्वेंसी गलती से बार के रेडियो से कनेक्ट हो जाती है, जिसकी वजह से बार का मालिक उसका मैसेज सुन लेता है। इधर पॉल बैनियन उनके कैबिन के पास पहुंच के उसे तोड़ने लगता है, जिससे वो सभी डर जाते हैं। तभी वो रोजा को उठा के पटक देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। ये देख के सैम पॉल की आंख में शूट करती है, जिससे वो जख्मी हो जाता है और उन सबको वहां से भागने का मौका मिल जाता है। तभी सीबी का पिता शरीफ वहां आ जाता है, जो पॉल को गोली मारता है, जिससे वो जख्मी होकर नीचे गिर जाता है। जब वो सब भागने वाले होते हैं तो मीक्स उन पे गोली तान के उन्हें रोकने की कोशिश करता है। वो उन्हें कहता है कि पॉल को उसकी प्रेमिका दोबारा मिलनी चाहिए, तो वो उन्हें कहीं नहीं जाने देगा। तभी मार्टी उसकी गन छीनने की कोशिश करता है तो वो मार्टी को गोली मार देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। जब मीक्स सीबी पे गोली तानता है तो पॉल ये देख के गुस्सा हो जाता है और अपना एक्स उठा के उसे मीक्स की तरफ फेंकता है, जिससे उसका सर धड़ से अलग हो जाता है और उसकी मौत हो जाती है। ये देख के वो तीनों वहां से भागने लगते हैं और पॉल उनका पीछा करता है। शरीफ अपनी बेटी को गाड़ी चलाने के लिए कहता है और वो खुद पीछे खड़ा हो जाता है ताकि वो पॉल को शूट कर सके। पॉल उन्हें पकड़ने की कोशिश करता है और इसी हड़बड़ी में सीबी का ध्यान भटक जाता है और उनका एक्सीडेंट हो जाता है। उसके बाद वो सभी भागते हुए एक डैम पे पहुंचते हैं, जहां पॉल आके उन्हें पकड़ने की कोशिश करता है। तभी वहां वो बार के सभी लोग बंदूक लेके आ जाते हैं, जो शरीफ का मैसेज सुन के वहां आए थे। वो पॉल को गोलियों से छन्नी कर देते हैं, जिससे उसके काफी खून बहने लगता है। वो सीबी की ओर देख के उसकी तरफ हाथ बढ़ाता है और मर के पानी में गिर जाता है। सीबी जब ये देखती है तो उसे पॉल की मौत से बहुत बुरा लगता है और मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी इस फिल्म की कहानी, जो कि पॉल बैनियन की कहानी पे आधारित है। दोस्तों पॉल बैनियन का जन्म मिनेसोटा में हुआ था और वो जन्म के समय से ही काफी बड़ा था। वो एक दिन में इतना दूध पीता था कि उसके पिता को चार दर्जन गायों का दूध निकालना पड़ता था। वो इतना बड़ा था कि जब वो छींकता था तो लोगों को लगता था कि भूकंप आ गया है। बड़े होके पॉल भी अपने पिता की तरह लकड़हारा बना और उसमें इतनी ताकत थी कि वो एक झटके में पूरे पेड़ को काट दिया करता था। पॉल ने अपने लिए एक बड़ी सी एक्स तैयार की थी जिससे वो पेड़ों को काटा करता था। पॉल एक अच्छा इंसान था, लेकिन उसके विशाल होने के कारण उसका कोई दोस्त नहीं था। एक दिन जंगल में उसे एक बेबी ऑक्स मिला जो ठंड से ठिठुर रहा था। उसने उसकी मदद करी और उसी से दोस्ती कर ली। वो दोनों इनसेपरेबल थे और जहां पॉल जाता बेबी the ox उसके साथ आता था। दोस्तों इसी कहानी को ध्यान में रखते हुए ये फिल्म बनाई गई है। दोस्तों माना कि ये फिल्म लो बजट थी, लेकिन आप इसे एक बार जरूर देख सकते हैं क्योंकि इसकी कहानी बहुत अच्छी है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। आप यस और नो में जवाब दे सकते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए।
और मूवी लिंक्स के लिए आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।